सो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। सो गाइस, अगर आपने अपने मोबाइल को चार्ज करने के लिए power bank का यूज़ किया होगा तो आपको ये तो पता होगा कि जो power bank के अंदर की जो बैटरीज होती हैं उनमें अक्सर ही lithium-ion battery का यूज़ किया जाता है, जो कि नॉर्मल हमारे जो घड़ी में सेल यूज़ होते हैं उनकी तरह ही दिखती है, लेकिन वे उनसे बहुत डिफरेंट होती है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इन्हीं lithium-ion battery के बारे में, क्यों ये बैटरीज power bank में यूज़ होती है। और अगर आपको पता होगा तो ये बैटरी अक्सर आपके मोबाइल फ़ोन में भी यूज़ होती है। तो इसके लिए वीडियो के साथ बने रहें, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखें। अगर नए हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। तो जैसे कि कोई भी अगर power bank होगा, अगर ब्रांडेड टाइप है, उसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप के बैटरी का यूज़ होता है। क्यों हर power bank में lithium-ion battery का यूज़ होता है, तो उसके पीछे भी गाइस काफ़ी रीज़न है। सो गाइस, जो सबसे बड़ा रीज़न यही है कि ये जो बैटरी है ये साइज़ में काफ़ी हल्की होती है और इनमें चार्ज भी काफ़ी देर तक स्टोर रहा जाता है। जैसे कि हम बात करें अगर इनकी कैपेसिटी की, फॉर एग्जांपल अगर लेड एसिड बैटरीज है, अगर उनके साथ हम कंपेयर करें तो बहुत सारा डिफरेंस देखने को मिलता है। क्योंकि अगर आप लेड एसिड बैटरी का साइज़ देखेंगे तो वो lithium-ion battery के साथ बहुत ही ज़्यादा होता है। लेकिन जो लिथियम बैटरीज होती है वो नॉर्मली एक फिंगर की तरह ही होती है और मैक्सिमम जो इसकी लेंथ हाइट बहुत ही कम होती है। क्योंकि जो लेड एसिड बैटरी होती है, एक तो वो भारी भी होती है और दूसरी तरफ से उसको चार्ज करने में बहुत परेशानी आती है। तो अगर हम सिंपली अपना lithium-ion battery का साइज़ देखेंगे तो आपको बहुत ही छोटी दिखेगी। तो गाइस, उससे अच्छा एक बात ये भी है कि जो lithium-ion battery होती है उनकी डेंसिटी काफ़ी होती है, मतलब कि चार्ज पर डेंसिटी उसमें बहुत होता है। अगर हम लेड एसिड बैटरी को कंपेयर करेंगे तो आपको उसी चार्ज को स्टोर करने के लिए काफ़ी साइज़ वाली लेड एसिड बैटरी चाहिए होगी, लेकिन इस मामले में lithium-ion battery का हम यूज़ बहुत अच्छी तरह से करते हैं।
क्योंकि हम बहुत सारे लिथियम सेल को आपस में अगर कनेक्ट कर दें तो उनकी जो कैपेसिटी को और भी ज़्यादा बढ़ाया जा सकता है। जैसे कि अगर हम उनकी चार्जिंग कैपेसिटी की बात करें तो हम मैक्सिमम 4.2 वोल्ट से लेकर तो थाउजेंड वोल्ट तक भी इनको चार्ज को स्टोर कर सकते हैं। क्योंकि जो हमारे ईवी होते हैं, मतलब कि जो इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रिक व्हीकल होते हैं, उनमें अक्सर ही लिथियम बैटरी का यूज़ किया जाता है। सो इसी रीज़न के कारण ही इसका यूज़ किया जाता है, क्योंकि इसका लो सेल्फ डिस्चार्जिंग रेट बहुत कम होता है। मतलब कि इसमें सेल्फ डिस्चार्जिंग रेट बहुत कम होता है, जिससे कि इसको स्टोर करना काफ़ी अच्छा होता है और ये हमारे लिए बहुत ही अच्छी बात है। तो गाइज़, अगर इसका अगर डिसएडवांटेज देखेंगे तो ये काफ़ी कॉस्टली होती है, क्योंकि जो लिथियम आपको पता ही है, लिथियम मेटल काफ़ी काफ़ी कॉस्टली है। सो गाइस, इससे आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि जो लिथियम आयन बैटरी काफ़ी अच्छी मानी जाती है। अगर हम पोर्टेबल इलेक्ट्रॉनिक्स की बात करें तो उसमें अक्सर ही लिथियम बैटरी का यूज़ किया जाता है, क्योंकि हमारा जो power bank है वो भी एक पोर्टेबल गैजेट है जो कि फ़ोन को चार्ज करने के लिए यूज़ होता है। इसमें हम बेसिकली लिथियम बैटरी का ही यूज़ करते हैं। तो यही रीज़न है, क्योंकि एक तो उनका कम्पैक्ट साइज़ होता है, जो इसकी एफिशिएंसी काफ़ी हाई होती है, इसको ईज़िली चार्ज किया जा सकता है, कैरी भी किया जा सकता है और ये काफ़ी लो वेट होती है और ईज़िली अवेलेबल भी होती है। तो इसलिए हम जो लिथियम बैटरी का यूज़ करते हैं।